हम वैज्ञानिक खेती के बारे में आज जानकारी देना चाहेंगे तो इसलिए हम आज आपको बताएँगे कि जो शॉर्ट ड्यूरेशन से और जिसको हम लोग बोलते हैं कि पाइप विधि, तो पाइप विधि के द्वारा भी हम लोग किस प्रकार से मशरूम का खाद बना सकते हैं, कंपोस्ट बना सकते हैं, उसके विषय में आज हम जानकारी देंगे। तो सबसे पहले जो होता है हमको कुछ सामग्रियाँ लगती हैं। सामग्रियों में हमको चाहिए कि हमको भूसा लगता है, लगभग आप मान के चलिए कि 10 क्विंटल भूसा, उसके अलावा उसमें दो क्विंटल चोकर और तीन क्विंटल मुर्गी का खाद, इसके अलावा 25 किलो यूरिया और 30 किलो आपको जिप्सम लगता है, जिसके थ्रू आप छोटी विधि यानी कि शॉर्ट ड्यूरेशन विधि के द्वारा कंपोस्ट बना सकते हैं। तो सर्वप्रथम कंपोस्ट बनाने के लिए हमको क्या करना रहता है कि हमको भूसे को 48 घंटे पहले हमको पानी में भिगोना रहता है और पानी में भिगोने के बाद हम उसको अच्छी तरीके से इस प्रकार से भिगोएँ कि जो पानी है वो भूसा पानी को एब्जॉर्ब कर ले, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर ले। और उसके लिए हम उसको अच्छे से बैठ के पैरों से या हाथों से अच्छे तरीके से मिलाएँगे और उसके बाद जब 48 घंटे हो जाएगा तब हम क्या करेंगे कि उसमें तीन क्विंटल जो हमारा है चोकर और मुर्गी का खाद मिक्स करेंगे। इसके अलावा हमने जो 25 किलो यूरिया और 30 किलो जिप्सम लिया है उसको भी हमने मिक्स किया। उसके बाद हम क्या करेंगे कि उसको उसका ढेर बनाएँगे। ढेर बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा कि एक और सामग्री चाहिए होगी कि हमको परफोरेटेड यानी कि छेद वाले जो पाइप होते हैं वो पाइप प्लास्टिक का हो सकता है या फिर लोहे का हो सकता है। वो पाइप लेके हमको पाँच से सात पाइप लेना पड़ेगा और सर्वप्रथम हमको उसका भूसे का ढेर बनाना। देखिए, झारखंड बटन मशरूम के बहुत सारे किस्म हैं जो कि आज मार्केट में अवेलेबल हैं और जो मशरूम का बीज होता है उसको हम लोग अपने वैज्ञानिक भाषा में उसको हम लोग बोलते हैं स्पॉन। तो हम जब भी स्पॉन लेंगे तो हमको एक चीज़ ध्यान रखना है कि जो हमारा स्पॉन हो वो दो से तीन महीने से ज़्यादा पुराना नहीं हो। और किस्मों की बात है तो हमारे झारखंड में जो ज़्यादा पॉपुलर किस्में हैं उसमें हमारे पास है ऊटी वन, ऊटी टू, ये किस्में हैं जो ज़्यादा प्रचलित हैं और कम समय में ये ज़्यादा उत्पादन देती हैं। अब उन किस्मों का चयन करने के बाद हमने जो मशरूम का बीज मंगाया, जो स्पॉन मंगाया, उस स्पॉन को हमने क्या किया कि अब हम उस स्पॉन को बिजाई करेंगे, जो स्पॉनिंग बोलते हैं या फिर उसको हम सिंपल भाषा में कहें तो हम उसकी बिजाई करेंगे। बिजाई करने के भी दो मेथड हैं, या तो आप उसकी सतही बिजाई करें या फिर आप पूरे खाद में मशरूम को, स्पॉन को मिक्स कर दें, बीज को मिक्स कर दें और उसको बैग में भर दें या ट्रे में रख दें। सतही बिजाई में क्या होता है कि हमको दो तीन सतह बनानी होती है। सर्वप्रथम हम खाद की एक सतह देंगे, उसके ऊपर हमने अपने बीज की एक सतह देंगे, फिर पुनः ऐसे करके तीन सतह बना के उसको हम पैक करके बैग में रख देंगे। अगर हम प्लास्टिक बैग का उपयोग कर रहे हैं तो बिजाई के पश्चात हमको उस बैग में आठ दस छोटे-छोटे सुई से छेद करने रहेंगे, जिससे कि उसमें पर्याप्त मात्रा में एरिएशन, हवा का मात्रा बना रहे, इसके लिए हमको उसको छेद कर देना रहता है। उसके बाद हमको उसको थोड़ा सा अंधेरे कमरे में, डार्क रूम में छोड़ देना होता है, जिससे कि उसका माइसीलियम ग्रोथ हो। माइसीलियम ग्रोथ मतलब कि जो कवक जाल है वो पूरी तरीके से उस पर डेवलप हो जाए। तो जब कवक जाल सामान्यतः जब हम लोग बिजाई कर देते हैं तो उसके 15 से 20 दिन के पश्चात कवक जाल हमारा डेवलप कर जाता है। और इस समय में हमको ध्यान ये देना रहता है कि इस समय में हमारा जो तापमान है वो हमको अब लगभग 20 से 25 डिग्री तापमान मेंटेन करना रहता है और लगभग 80 से 85 परसेंट जो नमी है उसको भी हमें मेंटेन करनी रहती है।